हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेकर सिक्स फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए वर्गोज़, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords reverse and integration. और देखिए जैसे कि आप लोग एट ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देख पा रहे हैं, एक फिगर की आंखों में पट्टी बंधी हुई है, वो खुद भी बंधी हुई हैं और उनके आसपास सोर्ड्स हैं। देखिए ये कार्ड कहीं चैलेंजेस की बात करता है, कंफ्यूजन की बात करता है, हेल्पलेस फीलिंग की बात करता है, होपलेस भी किसी चीज़ को लेकर होने की बात करता है। तो देखिए सबसे पहली बात वर्गोज़, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप कमिंग वीक की एनर्जीज़ को किसी लेवल पे बेटर भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले, बहुत बड़े इश्यूज़ नहीं होते हैं। तो फिर से देखिए एट ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड चैलेंजेस की बात करता है और आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे अगेन कुछ इश्यूज़, कुछ मसले थे जिसमें से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या निकल रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनमें ही आप बहुत डीप जा रहे हैं, अगेन क्लियरली आप अपने गोल मकसद को नहीं देख पा रहे हैं, एक हेल्पलेस फीलिंग रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए इंटीग्रेशन का कार्ड कहता है कि बियॉन्ड द पॉइंट आप इन्हीं चीज़ों से इफ़ेक्ट नहीं हो रहे हैं, एक पीस ऑफ माइंड आप मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर मेंटेन कर रहे हैं, और जो भी इन्हीं चीज़ों के लिए सल्यूशन है उस पे आप फोकस कर रहे हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कि इन्हीं चीज़ों को लेकर एक सल्यूशन लाने के लिए। और देखिए जो लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही क्लियरली इंटीग्रेशन का कार्ड कहता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई करें, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें कंबाइन करें, एक्सपेरिमेंट करें और जो आपके लिए वर्क करता है उसको ट्राई करके इन्हीं एनर्जीज़ का एक सल्यूशन ढूंढें। और फिर से मैं कहूँगी कि आप सल्यूशन पे ज़्यादा फोकस करें, आप प्रॉब्लम पे इतनी फोकस ना करें। और देखिए इंटीग्रेशन का कार्ड कहीं एक सपोर्टिव या फिर कोऑपरेटिव एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो कुछ वर्गोज़ के लिए हो सकता है कि जहां एक तरफ कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ हैं, वहीं किसी की तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज़ भी इस वीक आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए seven of pentacles and guilt का कार्ड है। तो देखिए ये दोनों ही एक ही कार्ड्स हैं डिफरेंट डेक से, और कहीं गिल्ट का कार्ड भी मेंटली you know एक स्ट्रेस, मेंटली एक टेंशन भी होने की बात करता है। और सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड क्रॉस रोड्स पे खड़े होने की बात करता है, यानी कि जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं, आपकी डिज़ायर है, गोल है, विश है, उसी को लेकर आप सोचते हुए दिख रहे हैं कि भाई आपको क्या करना चाहिए, कौन सी डायरेक्शन लेनी चाहिए, राइट टर्न लेना चाहिए, लेफ़्ट टर्न लेना चाहिए, यू टर्न लेना चाहिए या फिर आगे बढ़ते जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है और उसके बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि यहाँ पे गिल्ट का कार्ड कहता है कि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी एक मेंटल टेंशन, मेंटल प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि एक गिल्ट आप फील कर रहे हैं। और देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूँ वर्गोज़, जितनी भी नेगेटिव इमोशंस हैं, यानी कि फियर, इनसिक्योरिटी, उनमें से गिल्ट सबसे ही वर्स्ट नेगेटिव इमोशन मानी जाती है, क्योंकि गिल्ट में हम उस चीज़ के लिए अपने आप को पनिश करते हैं जो you know हमने गलत करा या फिर जो हमारे से गलती हुई। और अगर वर्गोज़ मैं आपको पूछूं कि मुझे एक ऐसा शख्स, एक ऐसा इंसान बताएं जिसने अपनी ज़िंदगी में कोई गलती ना करी हो, तो यकीन माने आप उस इंसान का नाम नहीं बता पाएंगे, क्योंकि ऐसा कोई इंसान है ही नहीं। और देखिए इसीलिए एक कोट भी है, टू अर इज़ ह्यूमन, यानी कि इंसान है तो गलती होगी ही होगी। और जब इन गलतियों को हम you know accept नहीं करते हैं, या मैं कहूँगी कि इनसे हम लर्न नहीं करते हैं, इनको पकड़ के बैठ जाते हैं, रिग्रेट करते हैं, हमने ऐसा क्यों कहा, हमने ऐसा क्यों करा, हम ऐसा ना करते तो ऐसा ना होता, हम वैसा ना करते तो वैसा ना होता, तब हम एक बहुत प्रेशर अपनी लाइफ में लेकर आते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि मेंटली अपने आप को बहुत परेशान करते हैं। तो देखिए कुछ ऐसा ही डीपर लेवल के लिए आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी गिल्ट या फिर इसी नेगेटिव एनर्जी से आप अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जब तक आप इन एनर्जीज़ में रहेंगे तब तक आप क्लियरली नहीं देख पाएंगे, और जब तक आप क्लियरली नहीं देख पाएंगे तब तक आप अपने लिए एक राइट डिसीजन, एक राइट चॉइस भी नहीं ले पाएंगे।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्टेइंग फोकस्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है होल्ड द कोर्स. तो देखिए लियोज, हमारी लाइफ का सबसे बड़ा मसला है, हम चाहते कुछ और हैं, हम सोचते कुछ और हैं, हम करते कुछ और हैं, हम बोलते कुछ और हैं और इसीलिए हमारी लाइफ में होता भी कुछ और है। और यहाँ पे ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप थोड़ा सा पॉज करें और अपने आप को पूछें कि भाई आप क्या अचीव करना चाहते हैं, आपका क्या मकसद है, आपका क्या गोल है, और थोड़ी सी अपनी चेकिंग करें कि क्या आपके थॉट्स, आपके एक्शन, आपके बिहेवियर, आपके गोल, आपके मकसद के साथ अलाइन है या नहीं है। और देखिए अगर नहीं है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इन्हीं चीज़ों को अलाइनमेंट में लेकर आएँ, यानी कि जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप सिर्फ और सिर्फ उस पर फोकस करें और आपके एक्शंस, आपके थॉट्स भी उसी डायरेक्शन में होने चाहिए। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे हमें किसी लव्ड वन से कंप्लेन है कि वो हमें कॉल नहीं करते हैं, हमें मिस नहीं करते हैं और इसीलिए हम उनको बहुत कॉल करते हैं, बहुत ज़्यादा you know हम इनिशिएटिव्स लेते हैं। तो देखिए जब हम उनको चांस ही नहीं देंगे मिस करने का, यानी कि उनको थोड़ी सी स्पेस नहीं देंगे, थोड़ा सा हम अपना इनिशिएटिव कम नहीं करेंगे, उनको कॉल करना कम नहीं करेंगे, तब तक कैसे हमें पता लगेगा कि भाई उनके मन में क्या है। तो देखिए ये सिर्फ़ और सिर्फ मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया है, सबकी डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं, सबके डिफरेंट सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं। तो जो भी आपकी सिचुएशन है उसमें फिर से मैं कहूँगी कि आप अपने गोल को अपने सामने रखें और अपने सारे एक्शन इनिशिएटिव्स उसी डायरेक्शन में आप लें। और अगर ऐसा आपने कर लिया, मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देती हूँ कि आप अपने गोल, अपने मकसद को ज़रूर पा लेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।